नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं NIMAI SANA, आपके समक्ष उपस्थित हूं Psychology विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कशन करने वाले हैं दिव्यांग छात्रों हेतु विशेष व्यवस्था topic पर आधारित practice set 2 के बारे में। लास्ट क्लासेस में हम practice set 1 में 10 क्वेश्चंस देख चुके थे, जिसमें आपको आइडिया हो गया था कि किस तरीके के प्रश्न इस topic से रिलेटेड पूछे जाते हैं। आज की क्लास में हम इस topic पर आधारित और कुछ अच्छे सवालों के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो चलिए start करते हैं और जानते हैं कि इस topic से रिलेटेड और किस किस तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम्स में बन सकते हैं। तो चलिए start करते हैं आज की क्लास का पहला क्वेश्चन और इस practice set की सीरीज का इलेवेंथवा क्वेश्चन। शारीरिक एवं मानसिक रूप से दिव्यांग बालकों के साथ शिक्षक को कैसा व्यवहार अपनाना चाहिए? देखिए, यदि बच्चे शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से दिव्यांग बालक है, यानी कि यदि आपकी कक्षा में जो बालक है वो शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से दिव्यांग है, तो उनके साथ एज अ टीचर आपको कैसा व्यवहार अपनाना चाहिए? ऑप्शन फर्स्ट कहता है सहानुभूतिपूर्ण, ऑप्शन सेकंड कहता है दूसरों से अलग, ऑप्शन थर्ड कहता है कठोर एवं नरम, और ऑप्शन फोर्थ कहता है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए, आप इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन इजीली बता सकते हैं अगर आपने इस topic को बहुत अच्छे से देखा होगा, इसके कंटेंट को समझा होगा। तो देखिए, आपसे ये बताया गया है कि एज अ टीचर आप जब अपनी कक्षा में होते हैं और आपकी कक्षा में कुछ बच्चे हैं जो शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से दिव्यांग बालक है, तो आप उन बच्चों के साथ किस प्रकार का व्यवहार अपनाएंगे? सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार दर्शाएंगे या फिर दूसरों से अलग? तो देखिए, आप दूसरों से अलग व्यवहार आप उनके साथ नहीं दर्शाएंगे, क्योंकि यदि आप दूसरों से अलग व्यवहार दर्शाते हैं तो बच्चों को रियलाइज होगा कि हम कहीं ना कहीं औरों से भिन्न है, इस वजह से टीचर हमारे साथ दूसरों से अलग वाले जैसे व्यवहार होते हैं उसको अपना रहे हैं। तीसरी बात यह है कि कठोर और नरम, यानी कि आप कठोर व्यवहार बच्चों के साथ नहीं दर्शाएंगे। यदि आप बच्चों के साथ कठोर व्यवहार दर्शाते हैं, एक नेगेटिव पॉइंट्स को दर्शाता है, तो इससे क्या होता है कि बच्चे अपनी प्रॉब्लम को आपके साथ शेयर नहीं करेंगे, इसलिए ये भी ऑप्शन नहीं हो सकता और डी ऑप्शन बिल्कुल नहीं हो सकता, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी सहानुभूतिपूर्ण। यदि आपकी कक्षा में जो बच्चे हैं वो शारीरिक रूप से और मानसिक रूप से दिव्यांग बालक है, तो उनके साथ आप सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार को दर्शाएंगे ताकि वो बच्चे आपके साथ एडजस्ट हो सके और अपने आप को समायोजित कर पाए और आप उनकी प्रॉब्लम को जानकर उनका सही उपचार कर पाए। यही आपका ध्येय होना चाहिए। I hope आपने भी इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शंस लगा लिए होंगे इजीली। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 12, विशेष प्रकार की कुर्सी मेज की व्यवस्था किस श्रेणी के बालकों के लिए की जानी चाहिए? देखिए, अगर आप विशेष प्रकार की कुर्सी मेज की व्यवस्था करते हैं तो ये आप किन बच्चों के लिए करते हैं? ऑप्शन ए कहता है मानसिक ऑप्शन बी कहता है शारीरिक, ऑप्शन सी कहता है ए एवं बी दोनों, और ऑप्शन डी कहता है इनमें से कोई नहीं। तो आपकी कक्षा में यदि आप विशेष प्रकार की कुर्सी और मेज की व्यवस्था करते हैं तो आप किन बच्चों के लिए करते हैं? तो देखिए, कुर्सी और मेज का यदि आप यूज करते हैं तो आप मानसिक बालकों के लिए, मानसिक रूप से जो दिव्यांग बालक है उनके लिए नहीं करते हैं, और जब मानसिक रूप से दिव्यांग बालकों के लिए नहीं करते हैं तो ए ऑप्शन नहीं हो सकता, इसलिए सी ऑप्शन भी नहीं होगा और ऑप्शन नंबर डी भी नहीं हो सकता। इसका मतलब बचा हुआ ऑप्शन आपका है ऑप्शन नंबर बी, और यही इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन है। आई होप आप क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे। जो बच्चा शारीरिक रूप से कमजोर होगा, यानी मान लीजिए कि वो पैर से विकलांग होगा, तो उसके लिए आप कुर्सी एवं मेज की व्यवस्था करेंगे, तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। यानी शारीरिक रूप से विकलांग या दिव्यांग जो बालक होते हैं उनके लिए आपके विद्यालय में या आपकी कक्षा में विशेष प्रकार की कुर्सी मेज की व्यवस्था की जानी चाहिए। एज अ टीचर आपको पता होना चाहिए गवर्नमेंट के द्वारा ये सारी सुविधाएं उन बच्चों के लिए प्रोवाइड कराए जाते हैं। यदि आप एक बेहतर अध्यापक हैं, एक आदर्श टीचर हैं, तो आप इन बातों की जानकारी को अपने पास रखेंगे और कोशिश करेंगे कि जैसी भी सुविधाएं गवर्नमेंट की तरफ से इन बच्चों के लिए प्रोवाइड कराई जाती हैं तो उन सुविधाओं को सब सर्वप्रथम अपने स्कूल में लाकर उपस्थित करेंगे, ताकि आपके विद्यालय में यदि कोई बच्चा भविष्य में इस प्रकार की गतिविधियों से पीड़ित पाया जाता है तो उस बच्चे के लिए थोड़ी बहुत हेल्प आपके द्वारा हो सके। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रैक्टिस सेट का। थर्टींथ क्वेश्चन देखिए, कम दृष्टि दोष से ग्रसित बालक को कक्षा में कहाँ बिठाया जाना चाहिए। देखिए, जब मैंने कंटेंट पर आपसे डिस्कशन किया था तो मैं इन छोटी-छोटी बातों पर भी डिस्कशन कर चुका हूं, तो आई होप आप क्वेश्चंस के ऑप्शंस को देखकर इजीली लगा सकते हैं। यदि आपकी कक्षा में कोई बच्चा है जो कम दृष्टि दोष है, मतलब जिसको थोड़ा सा कम दिखाई देता हो, स्पष्ट दिखाई ना देता हो, तो ऐसे बच्चों को आप ऑप्शन ए कहता है कक्षा में आगे बिठाएंगे, ऑप्शन बी कहता है कक्षा के मध्य में बिठाएंगे, ऑप्शन सी कहता है कक्षा में पीछे बिठाएंगे, और डी कहता है कक्षा में कहीं भी नहीं। तो देखिए, कहीं भी नहीं हो नहीं सकता, और कक्षा में पीछे यदि आप बच्चे को बिठाएंगे तो भी नहीं हो सकता। और अगर कम दृष्टि दोष यानी कि उसे देखने में प्रॉब्लम है तो उस बच्चे को आप मध्य में भी नहीं बिठाएंगे, क्योंकि बेहतर ऑप्शन है कक्षा में आगे। आई होप आप समझ पा रहे होंगे और आपने ईजिली इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन लगा लिए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है कि विभिन्न अंगों की हड्डियों, ग्रंथियों या जोड़ों से संबंधित विकार किस दिव्यांगता के उदाहरण है। यानी कि स्टूडेंट्स, अगर आपकी बॉडी पार्ट्स में जैसे हड्डियां होती है अलग-अलग, या फिर ग्रंथियां ग्लैंड्स होती हैं, या फिर जॉइंट्स होते हैं, जोड़ होते हैं, इनसे संबंधित यदि आपको विकार है तो आप कौन सी दिव्यांगता के अंतर्गत आते हैं? मांसपेशियों के दिव्यांगता, या फिर अस्थि दोष, या फिर ए एवं बी दोनों, यानी ऑप्शन ए भी सही है और ऑप्शन बी भी, यानी मांसपेशियों और अस्थि दोष दोनों के लिए है, और ऑप्शन डी कहता है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर आप सिर्फ हड्डी की बात करेंगे तो आप अस्थि दोष के साथ जाएंगे, क्योंकि हड्डी और अस्थि बात सेम ही है, हड्डी को अस्थि भी कहते हैं। तो यदि आपकी हड्डियों में प्रॉब्लम है तो आपको अस्थि दोष है, और यदि मान लीजिए आपको ग्रंथियों से रिलेटेड प्रॉब्लम है, यानी ग्लैंड से रिलेटेड, तो आपको मांसपेशियों जैसी प्रॉब्लम है, और ए और बी दोनों ऑप्शन जिस ऑप्शन में है वो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा, यानी ए एवं बी दोनों।
I hope आपने क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन इजीली लगा लिए होंगे। देखिए जो हड्डी है और जो जोड़ है ये अस्थि दोषों से रिलेटेड है और जो ग्रंथि यानी ग्लैंड्स है वो मांसपेशियों से रिलेटेड है। इसीलिए यदि विभिन्न अंगों की हड्डियों, ग्रंथियों या जोड़ों से संबंधित विकार किसी दिव्यांगता के अंतर्गत आते हैं तो वो उदाहरण होते हैं मांसपेशियों के दिव्यांगता एवं अस्थि दोषों के दिव्यांगता दोनों के अंतर्गत। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा ए एवं बी दोनों। I hope आपने भी क्वेश्चन के राइट ऑप्शन इजीली लगा लिए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी इस प्रैक्टिस सेट का फिफ्टींथ क्वेश्चन क्या कहता है। तो फिफ्टींथ क्वेश्चन कहता है दिव्यांगता का मुख्य कारण क्या है। देखिए अगर आप दिव्यांगता की बात करते हैं तो इसका मेन रीजन क्या है, दिव्यांगता क्यों होता है। ऑप्शन ए कहता है जन्मजात, ऑप्शन बी कहता है दुर्घटना, ऑप्शन सी कहता है ए एवं बी दोनों, और ऑप्शन डी कहता है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए स्टूडेंट, दिव्यांगता आपकी जन्मजात भी हो सकती है, मतलब आपकी इंद्रियों में कहीं पर भी डिफेक्ट हो सकता है और वो आपके जन्म से हो सकता है, पॉसिबल है। और यदि आपकी कहीं पर दुर्घटना हो जाए तो उस केसेस में भी आपको देखने को मिलता है। हो सकता है कि किसी भी व्यक्ति को एक्सीडेंट होने के बाद उनको कम सुनाई देता हो या फिर उनके उनको कम दिखाई देता हो या फिर बहुत तरीके की गंभीर बीमारियां हो जाती है या फिर बहुत तरीके के प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाते हैं। तो दिव्यांगता के मुख्य कारण जन्मजात भी हो सकते हैं और दुर्घटना भी हो सकते हैं, और ऑप्शन सी ए बी ए एवं बी दोनों हैं, इसीलिए आप इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन ए एवं बी दोनों के साथ जाएंगे और ऑप्शन डी बिल्कुल भी नहीं हो सकता। देखिए इस क्वेश्चन के तीनों ऑप्शंस बेहतर है, बट अगर सबसे ज्यादा बेहतर और बेस्ट ऑप्शंस पर आप जाना चाहेंगे तो वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जिसमें आपके ए ऑप्शन भी सम्मिलित हो जाएंगे और बी ऑप्शन भी सम्मिलित हो जाएंगे। तो ए और बी के मुकाबले में जो सी ऑप्शन है वो ज्यादा व्यापक को दर्शाते हैं, इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन ए एवं बी दोनों हो जाएगा। यहाँ पर बहुत सारे बच्चे जन्मजात भी जा सकते हैं, दुर्घटना में भी जा सकते हैं, ऐसे बहुत सारे प्रश्न होते हैं आपके Psychology में, ज़्यादातर इस तरीके के प्रश्न होते हैं जिसमें आपको चारों ऑप्शंस अच्छे दिखते हैं, बट आपको उसमें बेहतर ऑप्शन छांटना होता है जो बच्चे का डेवलपमेंट अधिक से अधिक करे और जो इस कोई भी प्रॉब्लम्स हो उसको ज़्यादा से ज़्यादा व्यापक अर्थ जिस ऑप्शन में दर्शाते हैं वही ऑप्शंस उस क्वेश्चंस का राइट हो जाता है। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे, इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन हो जाएगा सी, ए व बी दोनों, यानी जन्मजात व दुर्घटना दोनों ही मुख्य कारण है दिव्यांगता के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इस क्लास का देखते हैं। नेक्स्ट सिक्सटीन्थ क्वेश्चन है कि पढ़ने, लिखने, मौखिक अभिव्यक्ति, शब्दों की वर्तनी करने, गणित आदि विषयों को समझने में कमजोर बालक किस समस्या से ग्रसित होते हैं। देखिए अगर कोई बच्चा है जो पढ़ने में प्रॉब्लम होता है या फिर लिखने में जिसको प्रॉब्लम होती है या फिर मौखिक अभिव्यक्ति में जिसको प्रॉब्लम होती है, शब्द की वर्तनी करने में प्रॉब्लम होती है, गणित आदि विषयों में यदि बच्चे समझने में कमजोर होते हैं तो किस समस्या से ग्रसित है? भाषागत समस्या से, या फिर ऑप्शन बी कहता है अधिगम अशक्तता से, या ऑप्शन सी कहता है वर्तनी अशक्तता से, या फिर ऑप्शन कहता है इनमें से कोई नहीं। तो यदि कोई बच्चे में पढ़ने लिखने, देखिए पढ़ने लिखने, मौखिक अभिव्यक्ति और शब्दों की वर्तनी, अगर आप इन चारों पॉइंट पर बात करेंगे, पढ़ना लिखना, मौखिक अभिव्यक्ति यानी कि ये भी एक भाषा ही है, और शब्दों की वर्तनी करनी, ये चारों जो पॉइंट है ये आपके भाषागत को दर्शाते हैं, यानी भाषागत से और वर्तनी अशक्तता से दर्शाते हैं, ठीक। बट यहाँ पर जो आपकी गणित की बात आ जाए तो गणित की बात आपके वर्तनी में भी नहीं आएंगे और भाषागत में भी नहीं आएंगे, इसीलिए इस क्वेश्चन का जो व्यापक अर्थ है अगर हम ऑप्शन में देखें तो भाषागत भी नहीं हो सकता और वर्तनी अशक्तता भी नहीं हो सकता और इनमें से कोई नहीं भी हो सकता। इसका मतलब ये सारी जो बीमारी है, सारी प्रॉब्लम के लिए एक ही topic आप पढ़ते हैं और वो पढ़ते हैं अधिगम अशक्तता, learningdisability, जिस पर मैंने आपसे डिटेल में बात की है और जिस पर मैंने बहुत सारे पॉइंट्स बताए हैं कि किसी बच्चे को यदि पढ़ने में प्रॉब्लम है तो उसको कौन सी बीमारी कहते हैं, यदि किसी बच्चे को गणित समझने में प्रॉब्लम होती है तो उसे कौन सी बीमारी कहते हैं, यदि किसी बच्चे को लिखने में प्रॉब्लम होती है तो उसे कौन सी बीमारी कहते हैं, सूक्ष्मतिक गतिक कौशल यदि कोई बच्चे नहीं कर पाते तो उस बीमारी को क्या कहते हैं। तो इस तरीके से मैंने बहुत सारे टाइप से आपको बता रखे हैं learningdisabilities के बारे में, जहां से आपके एक प्रश्न आने निश्चित है। लेकिन इस प्रश्न का राइट ऑप्शन आप इजीली बता सकते हैं कि तीनों ऑप्शंस गलत है, तो बचा हुआ ऑप्शन बी है अधिगम अशक्तता। और अधिगम अशक्तता में सभी बीमारियां जो है वो इसी के अंतर्गत आ जाएंगे। अगर हम चारों ऑप्शनों में बेस्ट ऑप्शंस की बात करें तो इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा अधिगम अशक्तता से। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि विकृत लिखावट से संबंधित लिखने की योग्यता में कमी किसका एक लक्षण है। देखिए जो विकृत लिखावट, विकृत लिखावट का मतलब होता है स्टूडेंट्स जिनकी लिखावट बहुत गंदी होती है, यानी कि जिसके राइटिंग जो है वो बहुत बेकार होती है, जो सही तरीके से नहीं लिख पाता, टेढ़ा मेढ़ा लिखता है, तो ऐसे को हम विकृत लिखावट से संबंधित करते हैं, यानी कि ये एक लिखने की योग्यता है। और यदि किसी बच्चे में विकृत लिखावट से संबंधित लिखने की योग्यता में कमी हो तो उसे क्या कहते हैं, उसको कौन सा लक्षण कहते हैं। ऑप्शन ए कहता है Dyscalculia, ऑप्शन बी कहता है Dysgraphia, ऑप्शन सी कहता है Dyslexia और ऑप्शन डी कहता है इनमें से कोई नहीं। तो यदि स्टूडेंट्स आपने कंटेंट वाले topic को बहुत अच्छे से कवर किया है तो आप इजीली इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बता सकते हैं। बट मैं आपको बता दूं कि जब मैंने आपको अधिगम अशक्तता learningdisability पर बात की थी तो कम से कम मैंने आपको 12 पॉइंटों पर डिस्कशन किया होगा, यानी 12 पॉइंट बताए थे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे बाहर आपका कोई भी प्रश्न नहीं जाएगा। तो देखिए Dyscalculia का मतलब स्टूडेंट जो गणित में संबंधित विकार होते हैं, यानी कि जो बच्चे गणित समझने में असमर्थ होते हैं या समझ नहीं पाते, उनको जो बीमारी होती है उसको Dyscalculia कहते हैं। जो Dyslexia होता है यानी पढ़ने से रिलेटेड अगर कोई बीमारी हो तो उसे Dyslexia कहते हैं। और इनमें से कोई नहीं ऑप्शन नहीं हो सकता, क्योंकि लिखने में यदि बच्चे को प्रॉब्लम होती है या किसी की लिखावट गंदी होती है, विकृत होती है या लिखने से रिलेटेड अगर कोई भी बच्चे में प्रॉब्लम है तो इसका मतलब वो ग्राफ सही से दर्शा नहीं पाता और ग्राफ के सामने यदि डिस वर्ड को आप लगा देते हैं तो वो लिखने से रिलेटेड एक व्यापक अर्थ को दर्शाते हैं। यानी कि अगर किसी बच्चे में लिखने में या लिखावट में दिक्कतें आती है तो इस कमी को हम बोलते हैं डिसग्राफिया, यानी कि उस बीमारी का नाम होता है डिसग्राफिया। और बच्चे लिखने में बहुत ज़्यादा हेजिटेशन दर्शाते हैं, बहुत अच्छे से लिखने का मन नहीं करता उनको और वो लिखते नहीं हैं। बहुत ज़्यादा पढ़ने में हो सकता है इंटेलिजेंट हो जाए बट लिखने में वो कमज़ोर होते हैं, लिखना पसंद नहीं करते, इसलिए उनकी हैंड राइटिंग भी बहुत ज़्यादा पुअर होती है। तो ऐसी बीमारियों को डिसग्राफिया कहते हैं। यदि आपने कंटेंट को देखा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आपने नहीं देखा है तो आप पहले कंटेंट को देखें और उसके बाद प्रश्नों पर आए तो आपके लिए बेहतर होंगे, सारी चीज़ें आप समझ पाएंगे कि क्या पढ़ना होता है और किस तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम्स में बन सकते हैं। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि अफेजिया किस अधिगम अशक्तता का उदाहरण है। देखिए अफेजिया, अफेजिया एक शब्द होता है जो एक अधिगम अशक्तता को दर्शाते हैं। तो ये किससे रिलेटेड प्रॉब्लम है? ऑप्शन ए कहता है सीखने से रिलेटेड प्रॉब्लम है, ऑप्शन बी कहता है मौखिक रूप से सीखने से रिलेटेड प्रॉब्लम है, ऑप्शन सी कहता है भाषा संबंधी अशक्तता है और ऑप्शन डी कहता है बी एवं सी दोनों है। तो आप बताइए कि जो अफेजिया होता है वो एक अधिगम अशक्तता यानी learningdisability के अंतर्गत मैंने आपको अफेजिया और डिस्फेजिया के बारे में डिटेल में बताया हुआ है। तो आप, आप इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बहुत ही आसानी से दे सकते हैं। यदि आपको वो कंटेंट जो मैंने आपको कवर कराए थे यदि आपको ध्यान है तो बताइए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपके हिसाब से क्या हो सकता है। तो I hope आपने राइट ऑप्शंस लगा लिए होंगे। लेकिन स्टूडेंट्स मैं आपको बता दूं कि अफेजिया जो है एक अधिगम अशक्तता बीमारी के लिए उदाहरण प्रस्तुत करते हैं, यानी कि अफेजिया एक बीमारी है लेकिन ये सीखने से रिलेटेड नहीं है, क्योंकि स्टूडेंट सीखने से रिलेटेड अगर होता तो इसमें लिखना जो है वो भी एक सीखने वाली चीज़ है, और फिर जो गणित होता है गणित से संबंधित जो भी प्रॉब्लम होते हैं यानी कि गणित को आप समझ नहीं पाते, सीख नहीं पाते, तो ये भी इसी के अंतर्गत आ जाता। और फिर और भी जितने भी प्रॉब्लम्स है, जितने भी मैंने आपको learningdisabilities बताए हैं वो सारे के सारे सीखने में समाहित हो जाते, तो इसलिए ए ऑप्शन इसका नहीं हो सकता। और जो अफेजिया होता है मौखिक रूप से सीखने, यानी कि एक भाषागत बीमारी है, किसी बच्चे को भाषा से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम है कि वो सही तरीके से बोल नहीं पाते, सही तरीके से अपने आप को एग्जीक्यूट नहीं कर पाते हैं, तो उस बीमारी को अफेजिया कहते हैं। और अफेजिया के सामने यदि आप डिस शब्द को लगा देते हैं तो वो और ज़्यादा व्यापकता को दर्शाते हैं। तो मौखिक रूप से सीखने का मतलब होता है कि जब आप चीज़ों को ओरली सीखते हैं, यानी मौखिक रूप से भाषा के माध्यम से सीखते हैं, तो एक भाषागत बीमारी है अफेजिया। और भाषा संबंधी अशक्तता भी ऑप्शन में है, तो ये भी हो जाएगा कि भाषा संबंधी अशक्तता जो है उसे भी हम अफेजिया कहते हैं, और मौखिक रूप से सीखना भी अफेजिया कहलाता है। इसीलिए बी और सी जो ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर डी में, बी एवं सी दोनों, इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा डी। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे कि अफेजिया किस अधिगम अशक्तता का उदाहरण है। तो आप बताएंगे कि अफेजिया अगर क्वेश्चंस के ऑप्शंस को देखें तो आप मौखिक रूप से सीखने के साथ भी जाएंगे और भाषा संबंधी अशक्तता के साथ भी जाएंगे।
और इसीलिए आपका ये ऑप्शन हो जाएगा डी, यानी बी एवं सी दोनों। तो आप देख पा रहे हैं कि किस तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं और इस तरीके के प्रश्नों को यदि आप करना चाहते हैं अच्छे से तो आपको सबसे पहले कंटेंट को डिटेल में स्टडी करना होता है। अदरवाइज मान लीजिए आप कितने भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लीजिए, जब आपको एग्जामिनर इस तरीके के प्रश्न आपके सामने रखता है तो ज़्यादातर बच्चे जो है इस क्वेश्चंस में भाषा संबंधी अशक्तता, जिन्होंने अच्छे से पढ़ रखा है वो भाषा संबंधी अशक्तता के साथ जाएंगे जो रट्टिफिकेशन से पढ़ते हैं, क्योंकि अफेजिया और डिस्फेजिया भाषा संबंधित विकार से रिलेटेड है, लेकिन मौखिक रूप से सीखना भी इसी के अंतर्गत आता है, इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन बी और सी दोनों हो जाएगा। यानी चीजों को आप डिटेल में स्टडी करें और अंडरस्टैंडिंग बिठाकर स्टडी करेंगे तो आपके क्वेश्चंस के गलत होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। इसीलिए मैं आपको बताता हूं कि आपको सबसे पहले अच्छे से कंटेंट को करना होता है और उसके बाद उस पर आधारित प्रैक्टिस सेट को लगाना होता है, ताकि आपको आइडिया आ जाए कि इस टॉपिक से रिलेटेड किस तरीके के कंटेंट हमें पढ़ने हैं और किस तरीके से आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं। I hope आपने भी क्वेश्चन समझ लिए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि लिखने की अशक्तता किस अशक्तता से संबंधित है, यानी कि जो लिखने की अशक्तता है स्टूडेंट वो आपको बताना है कि अगर किसी बच्चे को लिखने में कोई प्रॉब्लम है, कमी है, तो वो किस तरीके की अशक्तता से संबंधित होते हैं। ऑप्शन ए कहता है अग्राफिया से, ऑप्शन बी कहता है अप्रेक्सिया से, कहता है डिसग्राफिया से, और ऑप्शन डी कहता है ये सभी। यानी फर्स्ट ऑप्शन कहता है लिखने की अशक्तता किस अशक्तता से संबंधित है, यानी प्रश्न आपसे बताया गया है कि लिखने की अशक्तता यानी कि अगर आपको लिखने में कोई प्रॉब्लम है तो किस तरीके की प्रॉब्लम से संबंधित है ये आपको बताने हैं, किस तरीके की डिसेबिलिटी है वो। तो ऑप्शन ए है अग्राफिया, ऑप्शन बी है अप्रेक्सिया, ऑप्शन सी है डिसग्राफिया और ऑप्शन डी है ये सभी। तो अब आप बताइए कि आपको मैंने बता रखा है कि जो लिखने की अशक्तता यानी लिखने में प्रॉब्लम है तो अग्राफिया यानी कि ग्राफ की बात जब भी आ जाए तो समझ लीजिएगा कि ये जो है लिखने से रिलेटेड प्रॉब्लम को दर्शाते हैं। ठीक, तो अगर मान लीजिए अग्राफिया भी है और डिसग्राफिया भी है तो दोनों ऑप्शंस बेहतर हैं, क्योंकि अग्राफिया में जब डिस वर्ड आगे आ जाता है तो वो और व्यापकता को दर्शाते हैं, अलग-अलग लिखने संबंधित बीमारियों को इसमें समाहित किया जाता है। तो इसलिए अग्राफिया भी लिखने से रिलेटेड प्रॉब्लम है और डिसग्राफिया भी है। और एक अप्रेक्सिया और डिस्प्रेक्सिया, जैसे कि आप देख रहे हैं अप्रेक्सिया और यहाँ पर अगर आपको डिस्प्रेक्सिया वर्ड भी दिख जाए, अगर आपको अप्रेक्सिया और डिस्प्रेक्सिया भी दिख जाए तो वो भी लिखने से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, क्योंकि लिखने की अशक्तता जो है वो अग्राफिया से, डिसग्राफिया से और अफ्रेक्सिया से तीनों ऑप्शन से रिलेट करते हैं। ये तीनों ही ऑप्शन जो है वो लिखने संबंधित विकार को दर्शाते हैं, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन ये सभी हो जाएगा। और मैंने आपको बता रखा है, अगर आपने मेरे कंटेंट वाले वीडियोस को देखा है तो आप इजीली इस क्वेश्चन के राइट ऑप्शन लगा लिए होंगे, क्योंकि मैंने उसमें डिटेल में बताया हुआ कि जो लिखने से संबंधित बीमारी है उसको अग्राफिया, डिसग्राफिया, अप्रेक्सिया और डिस्प्रेक्सिया भी कहते हैं। I hope आपने भी क्वेश्चंस के राइट ऑप्शन इजीली लगा लिए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन।
ट्वेंटी क्वेश्चन है, शब्दों की वर्तनी संबंधी अशक्तता क्या है? यानी कि शब्दों की वर्तनी संबंधी जो बीमारी है, यानी कि अगर आप शब्दों की वर्तनी को, वर्तनी के संबंध में यदि आपके अंदर डिसेबिलिटी है तो उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन ए कहते हैं अक्षरों को क्रम से लिखना, ऑप्शन बी कहते हैं शब्दों को क्रम से नहीं लिखना, ऑप्शन सी कहते हैं शब्दों के अक्षरों को क्रम से नहीं लिखना, और ऑप्शन डी कहते हैं उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अब आप बताइए कि शब्दों की वर्तनी संबंधी यदि अशक्तता है तो क्या उसको हम अक्षरों को क्रम से लिखना कहते हैं? तो बिल्कुल भी नहीं कहते। शब्दों को क्रम से नहीं लिखना, तो देखिए शब्दों को क्रम से नहीं लिखना भी नहीं हो सकता, क्योंकि इसका राइट ऑप्शन है कि शब्दों के जो अक्षर होते हैं उसको क्रम से नहीं लिखना। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं कि मान लीजिए कि आपने एस ए डब्ल्यू लिखा, ठीक, और एस ए डब्ल्यू को आपने इस तरीके से लिख दिया डब्ल्यू ए एस, तो एस ए पहले लेटर एस है, उसके बाद ए है, फिर डब्ल्यू है, बट आपका यहाँ पर पहला लेटर डब्ल्यू है, उसके बाद सेकंड लेटर ए है और थर्ड लेटर आपका एस है। तो इसलिए आपने सीक्वेंस को चेंज कर दिया। तो अगर आप कोई भी शब्द लिखते हैं और यदि उसके अक्षरों को क्रम से नहीं लिखते हैं, उलट पुलट देते हैं, तो उस बीमारी को कहते हैं शब्दों की वर्तनी संबंधी अशक्तता। तो इसलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, ऑप्शन डी भी नहीं हो सकता। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। यानी कि अगर आप शब्दों की वर्तनी संबंधी अशक्तता आप किसी बच्चे में पाते हैं तो इसका मतलब वो बच्चा क्या करता है कि शब्दों के अक्षरों को क्रम से नहीं लिखता, वो आगे पीछे कर देता है। I hope आप क्वेश्चंस को समझ पा रहे होंगे और आपने देखा कि इस तरीके से जो इस टॉपिक से रिलेटेड आपके एग्जाम्स में प्रश्न बनेंगे। ठीक, तो इस तरीके से यदि आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं तो ये थोड़े से टफ लेवल के क्वेश्चंस होते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपकी अंडरस्टैंडिंग को चेक किया जा रहा है कि आपने चीज़ों को डिटेल में स्टडी की है या नहीं की है। तो इस तरीके के प्रश्न यदि आपके एग्जाम्स में आते हैं तो आप इजीली कर पाएंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको किसी भी टॉपिक के कंटेंट को अच्छे से समझना होगा, उसके बाद उस पर आधारित प्रैक्टिस सेट को लगाना होगा, ताकि आपका उस टॉपिक से रिलेटेड कमांड आपके ऊपर बन पाए, आप चीज़ों को एनालाइज कर पाए कि आप क्या पढ़ रहे हैं, क्या वो सही डायरेक्शन में है, क्या आपको लग रहा है कि इस तरीके से यदि नए प्रश्न बनते हैं तो आप कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए मैंने आपके सामने प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूं ताकि आपको आइडिया हो जाए कि किस तरीके के प्रश्न आपके एग्जाम्स में बन सकते हैं। I hope आपको ये तरीका अच्छा लगा होगा। यदि आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए लाऊं तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बाकी इसी टॉपिक पर आधारित बाकी थोड़े टफ लेवलों के प्रश्नों के साथ। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।